फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबको हमारे किचन में। आज हम बनाएंगे सर्दियों के स्पेशल til gud ki chikki. इसे बनाने के लिए हमें सिर्फ दो ingridients की ज़रूरत है। हमने यहाँ पर एक कटोरी गुड़, एक कटोरी तिल लिया है। समान मात्रा में गुड़ और तिल होना चाहिए, इससे हमारी chikki बहुत ही परफेक्ट बनेगी। अब हमें चाहिए एक पैन। पैन को हल्के से गर्म होने देते हैं। उसके बाद अब हमें इसमें जो तिल लिए थे उसे डाल के इसमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। हमने यहाँ पर इसे गैस का फ्लेम लो रख के लगातार चलाते हुए हल्के सुनहरे कलर होने तक हमें इसे भूनना है। भूनते समय गैस का फ्लेम लो ही रखना है, इससे हमारे जो तिल है बहुत ही अच्छी तरीके से भुनेंगे। अगर हम गैस का फ्लेम हाई कर देते हैं तो ये जल के कड़वा हो जाता है। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो तिल है अच्छी तरह से भुन चुकी है। अब हम उसी पैन में जो कटोरी भर के गुड़ लिए थे उसे डाल देना है और इसी में बस दो बड़े चम्मच जितना पानी डाल देना है। बस गुड़ मेल्ट होने के लिए आप ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप इसे गुड़ को ऐसे ही पिघला सकते हैं। हमने यहाँ पर इसे थोड़ी सी पानी डाल के इस तरह से लो फ्लेम में इसे हमें पकाना है गुड़ को। आप देख सकते हैं यहाँ पर गुड़ जो अच्छी तरह से पिघल चुका है। भी chikki बनाने के लिए गुड़ का यूज़ करें तब आप गुड़ को अच्छी तरह से कद्दूकस कर लीजिए। इससे हमारे जो गुड़ है बहुत ही आसानी से जल्दी पिघल जाता है। अगर आप थोड़ी बड़ी साइज़ का गुड़ लेंगे तो इसे पिघलने में समय लगता है और हमारे जो गुड़ है वो कड़वी हो जाती है और हमारी chikki है वो स्वादिष्ट नहीं लगती। अब हमें ये यहाँ पर गुड़ तो हो चुका है, थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये तार जैसा खींच रहा है, मतलब इसे हमें और थोड़ी देर के लिए पकाना है। आप देख सकते हैं इसे और दो मिनट के लिए पकाने के बाद किस तरह से गाढ़ा सा झाग जैसा आने लगा है। फिर से हम इसे चेक करके देखते हैं ये पका है कि नहीं अच्छी तरह से। ये देखिए हमने यहाँ पर दो ड्रॉप्स डाल दिए हैं और इसे हमें हमारे ये गुड़ जो अच्छी तरह से पक जाएगी तब हम जब इस ड्रॉप हमने जो डाले थे उसे थोड़ी देर बाद देखेंगे तो इसे आप क्रिस्टल यानी कि कांच जैसा दिखने लगेगा और एकदम chocolate के जैसे इसका क्रिस्प क्रिस्पी हो जाएगा। तब आपको पता चल जाएगा कि आपका जो ये गुड़ है वो अच्छी तरह से पक चुकी है। अब हमने यहाँ पर हमारे जो गुड़ थे वो अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसमें जो भुने हुए तिल रखे थे इसे डाल के अच्छी तरह से मिला लेना है। आप चाहे तो इसी समय गैस का फ्लेम ऑफ कर सकते हैं। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही रखें। लो रख के इसे जो सारे तिल और गुड़ को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हमने यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से थोड़ा सा जल जल से इस काम को करना पड़ता है। हमने यहाँ पर अच्छी तरह से गुड़ और तिल को परफेक्टली मिला दिया है।
यहाँ पर
तिल और गुड़ को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे सेट करने के लिए जो प्रोसेस होता है वो जल्दी करना पड़ता है, नहीं तो ये हवा लगने के बाद सेट होना शुरू हो जाता है। अब हम फटाफट से एक बटर पेपर या प्लेट लीजिए, इसमें आप घी ग्रीस कर लीजिए अच्छी तरह से और इसे जो हमने जो तिल और गुड़ का मिश्रण यहाँ पर एक कटिंग बोर्ड के ऊपर एक बटर पेपर बिछा दिया था और उसी में थोड़ा सा घी ग्रीस कर लिया था और अब हमें इसे हल्के से हाथों में इस तरह से सेट कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एकदम परफेक्टली सेट हो चुका है। अब हम एक बेलन लेंगे, बेलन में भी थोड़ा सा घी या तेल लगा दीजिए। इससे हमारे जो तिल को हम जब सेट करने के लिए बेलेंगे तो ये चिपके नहीं बेलन पर। हमने यहाँ पर हाथों से थोड़ा सा फैला दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स आपके मनपसंद आप काजू भी ले सकते हैं ड्राई रोस्ट करके। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा pista तो था तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लिया है और इसे थोड़ा सा दबा देते हैं जिससे कि हमारे जो pista डाले हैं वो अच्छी तरह से इस तिल के अंदर ही सेट हो सके। अब हम इसे थोड़ी सी बेलन की सहायता से इस तरह से स्प्रेड करते हुए चारों ओर से रोटी या पराठा जैसे बेलते हैं ना, उसी तरह से हमने चारों ओर एक समान ही फैलाना है। आपके अनुसार आप ज़्यादा पतला या मोटा रख सकते हैं। पतला सा बेल लिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने सेब बिल्कुल भी नहीं देखना है, इसे बस इसे चारों तरह से अच्छी तरह से स्प्रेड करते हुए हमें इसे फैलाना है, जिससे कि हमारी जो chikki है बहुत ही परफेक्टली और सुंदर से सेट हो सके। अब हमारा ये जो परफेक्टली हमने इसे फैला दिया है, अब हम इसे बस एक घंटे के लिए अच्छी तरह से सेट होने के लिए एक प्लेट में रख देते हैं। आप उसी बोर्ड में थोड़ा सा कट मार्क्स लगा दीजिए, जो हल्का सा गर्म हो तभी आप इसे थोड़ा सा कट लगा लीजिए। इससे हमारी जो chikki है वो अच्छी तरह से फैलाने के बाद हल्के से गर्म हो तभी आप इसे हल्के से कट मार्क्स लगा लीजिए। इससे हमारी जो chikki है वो काटने में हमें आसानी हो। मैंने यहाँ पर चारों तरह से इस तरह से आपके मनपसंद आप जितनी भी स्पेस देना चाहते हैं उसी के हिसाब से आप इसे कट मार्क्स लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर सारे chikki को अच्छी तरह से कट मार्क्स लगा दिए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसे सेट होने के लिए पूरी तरह से आधा घंटे के लिए छोड़ देते हैं। आप देख सकते हैं आधा घंटे बाद आपको इस तरह से देखिए ये कित, कितनी अच्छी तरह से टूट रहा है। आप देख सकते हैं ये कितनी क्रिस्पी बनी है। ये देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। अब हमारे जो chikki है वो परफेक्टली सेट हो चुका है। अब हमें इस तरह से तोड़ के इसे अलग कर देना। ये til gud ki chikki एकदम तैयार है। आप इसे सर्दियों में एक बार ज़रूर बनाइए। ये गुड़ तो हमारे शरीर के लिए एकदम फ़ायदेमंद है। इसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है और तिल में मैग्नीशियम और कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, जो सर्दियों में हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस til gud ki chikki को बनाकर एक महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक।